Hello everyone, welcome back to your own channel Wealth SaGa fourth of April 2023। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इसमें हम लोग तीन बड़ी और इंपॉर्टेंट चीज़ें डिकोड करेंगे। नंबर वन, इस समय निफ्टी का क्या प्राइस टू अर्निंग रेशियो चल रहा है, क्या वैल्यूएशन चल रही है इस समय निफ्टी 50 की। सो निफ्टी 50 की वैल्यूएशन के अकॉर्डिंगली क्या हमें Investment इस समय करना चाहिए या थोड़ा सा और वेट करना चाहिए या फिर एग्जैक्ट समय आ चुका है। नंबर थ्री, और जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर समय आ चुका है या फिर समय आने वाला है तो निफ्टी 50 के कौन से हैवी वेट स्टॉक्स हैं, टॉप एट स्टॉक जिस पे कि हमें Investment करके बेनिफिट मिल सकता है और उनके किस लेवल पे हमें Investment करना है। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो को दोस्तों लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अगर लाइक करना भूल भी जाते हैं तो फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें ताकि उनको भी आप एडुकेट कर सकें। Let's go. तो दोस्तों ये जो टेबल आपके सामने ओपन है ये हिस्टोरिकल PE बता रही है निफ्टी 50 की। अगर हम लोग 2000 इसको, इस टेबल को हम लोग तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। One is 2008 pre 2008 era, one is, uh, you know after 2014 era. This is, these are the three, uh, three, uh, you know, uh, three portions जिसमें कि हम इस टेबल को डिवाइड कर सकते हैं। सो, दोस्तों ये जो 2008 का प्री एरा है ये हमारे लिए उतना रेलेवेंट नहीं है क्योंकि इंडिया की कंडीशन, इंडिया की जीडीपी, इंडिया का एस्पिरेशन, इंडिया का यूथ उस समय से अभी कंपेयर नहीं किया जा सकता। यस, 2014 के बाद अगर आप कंपेयर करें तो निफ्टी का जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो रहा है एवरेज में वो रहा है 20 से 25 के बीच में, as low as 17 and as high as 35, 39, जो कि 2021 के हाइज में था। दोस्तों कोविड के समय जब मार्केट में गिरावट हो रही थी, जिन लोगों ने Investment किया ज़बरदस्त पैसा बनाया, हम लोगों ने बनाया, हम लोग को जो लोग फॉलो करते हैं उन्होंने भी बनाया। उसके बाद से मार्केट में ओवर वैल्यूएशन स्टार्ट हो गई और छुटफुट, ऐसा नहीं है कि उस समय मार्केट में वैल्यूएशन नहीं थी। हर समय दोस्तों टॉप से टॉप बुल रन में भी आपके पास इन्वेस्टिंग की अपॉर्चुनिटी होती है, टॉप से टॉप बियर मार्केट में भी आपके पास इन्वेस्टिंग की अपॉर्चुनिटी नहीं हो सकती। तो कहने का मतलब क्या है, हमेशा कुछ ना कुछ पॉकेट्स ऐसी होती हैं जहां पर अपॉर्चुनिटी डेफिनेटली होती है। सो, उस समय 2021 के मिड में दोस्तों निफ्टी का प्राइस टू अर्निंग रेशियो पहुंच गया एज हाई एज 32। लेकिन अभी के बारे में बात करें तो फिर से मार्केट में करेक्शन आकर के मार्केट में यू नो टाइम करेक्शन भी आया है और स्टॉक्स में प्राइस करेक्शन भी आया है। प्रेजेंटली जो निफ्टी 50 का प्राइस टू अर्निंग रेशियो चल रहा है दैट इज 20, जो कि 2020 के जो बड़े क्रैश से अगर हम लोग कंपेयर करें मार्च 2020, उस समय जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो चल रहा था that was 19.4। तो हम लोग ये बिल्कुल भी नहीं कह सकते कि मार्केट इस समय ओवर वैल्यूड है। हाँ, एक क्वेश्चन बिल्कुल हो सकता है आपका कि सर क्या ये गारंटी है कि मार्केट यहीं से रिवर्स कर जाएगी या मार्केट में और गिरावट नहीं होगी, उसको समझना भी ज़रूरी है।
सो दोस्तों, निफ्टी 50 ने 2021 के मिड में जब निफ्टी 50 का वैल्यूएशन अपने पीक पे था 18,800 के लेवल्स को टच किया। इनफैक्ट 2022 के मिड में भी निफ्टी 50 ने 18,800 के लेवल्स को टच किया। सो दोस्तों, यहाँ पर जब मार्केट ओवर वैल्यूड थी तो मार्केट का ओवर वैल्यूएशन हुआ जब निफ्टी 50 ने 7500 के लेवल से जंप लगाया to as high as 18,000 plus. लेकिन अगर हम लोग बात करें क्या मार्केट में अभी करेक्शन हो चुका है, तो अगर आप देखेंगे तो मार्केट में हाई से 10% का करेक्शन भी नहीं हुआ है। और ये भी नहीं है कि निफ्टी 50 करेक्शन करते हुए साल डेढ़ साल हो चुके हैं। It's not even six months, six months भी नहीं हुए हैं निफ्टी 50 को ज़्यादा करेक्ट किए हुए, और ना ही 10% से ज़्यादा करेक्शन हुआ है। तो ये मानना कि निफ्टी 50 पूरी तरह से बॉटम आउट हो चुका है, I don't think so. लेकिन वैल्यूएशन फ्रंट पे बात करें तो दोस्तों निफ्टी इस समय एक बहुत ही रीजनेबल वैल्यूएशन पे आ चुका है। तो दोस्तों, अगर आपके दिमाग में ये क्वेश्चन चल रहा है कि 2008 के रिसेशन में, 2008 की क्राइसिस में निफ्टी 50 का क्या प्राइस टू अर्निंग रेशियो था, सो उस समय दोस्तों अगर आप देखें तो निफ्टी का price to earning ratio as low as 12 चला गया था, 12.6, 12.1, जो कि अगर उसी तरह के रिसेशन को अगर हम लोग हम लोग कंपेयर करें तो निफ्टी 50 में अभी भी सॉलिड करेक्शन का स्कोप है। Nifty 50 can see the levels as low as 12,500 अगर सिमिलर काइंड ऑफ करेक्शन हुआ तो। लेकिन यहाँ पर दोस्तों दो चीज़ें मैं आपके लिए कवर कर देना चाहता हूँ कि जब मार्केट में ऑलरेडी स्टॉक्स 50 टू 60 परसेंट करेक्ट कर चुके हैं, तो दोस्तों अगर आप ये सोच रहे हैं कि मार्केट में करेक्शन हुआ ही नहीं है, निफ्टी 50 को साइड में करें दोस्तों, अगर आप स्टॉक स्पेसिफिक व्यूज़ रखें तो स्टॉक्स में जो वीक स्टॉक्स हैं, जो फंडामेंटली वीक स्टॉक्स हैं या फिर जिनमें करेक्शन होना था, वो स्टॉक्स 50 टू 60 परसेंट ऑलरेडी करेक्ट कर चुके हैं। और जो स्टॉक्स नहीं करेक्ट हुए हैं वो रिलेटिवली स्ट्रांग हैं। दोस्तों अगर हम लोग बात करें निफ्टी 50 के टॉप 8 स्टॉक्स जिनमें कि हैवी वेट्स हैं जो कि सबसे ज़्यादा वेटेज रखते हैं निफ्टी 50 में, तो उसमें लीड करता है Reliance Industries, H D F C bank, I C I C I bank, Infosys, H D F C limited, Tata consultancy services, I T C and Kotak Mahindra bank. In fact Nifty 50 के ये टॉप वेटेज के स्टॉक्स भी करीब 20-20 परसेंट से ज़्यादा करेक्ट कर चुके हैं from their highs. Exception are always there, like exceptions के बारे में बात करें, स्टॉक्स लाइक आईटीसी मुश्किल से आ, मुश्किल से एक दो परसेंट ही अपने हाई से नीचे हैं, इनफैक्ट अपने ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहे हैं। Stocks like Kotak Mahindra bank अपने ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहे हैं। Stocks like H D F C bank अपने ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहे हैं। तो दोस्तों ये वो स्टॉक्स हैं जिनमें कि ज़्यादा करेक्शन आगे होने की एक्सपेक्टेशन भी कम है। इनफैक्ट अगर निफ्टी 50 के कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बात करें तो सबसे ज़्यादा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, दैट इज़ सबसे ज़्यादा जो वेटेज है निफ्टी 50 में, वो है फाइनेंशियल सर्विसेज का, ऑलमोस्ट 37.5%। उसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो आईटी सेक्टर का अराउंड 15%, ऑयल एंड गैस का 12%, एफएमसीजी का करीब 10% के आसपास ये टॉप टॉप वेटेज है निफ्टी 50 का as far as sectoral distribution is concern.
तो दोस्तों ऐसे में जो स्टॉक आपके सामने हैं top eight stocks of Nifty 50, मेरे हिसाब से इन सभी स्टॉक्स में आपको यहाँ से, क्योंकि मार्केट में ऑलरेडी करेक्शन हो चुका है, अच्छे स्टॉक्स, अच्छे खासे स्टॉक्स 50 टू 60 परसेंट गिर चुके हैं, तो यहाँ से कोई भी करेक्शन होना एक निफ्टी 50 में अंडर वैल्यूएशन को दिखाता है, क्योंकि दोस्तों इस समय वैल्यूएशन कौन सी हो रखी है, जो निफ्टी की वैल्यूएशन 2020 में थी। तो आपको ये तो पता चल गया है कि निफ्टी इस समय ओवर वैल्यूड तो बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, अगर यहाँ पे कोई भी गिरावट होती है that should be taken as a buying opportunity, क्योंकि यहाँ पर आप स्टॉक्स को अंडर वैल्यूएशन में एक्यूमुलेट करना स्टार्ट कर रहे हैं। सो दोस्तों अब क्वेश्चन आता है कि इन स्टॉक्स को किन लेवल्स पे बाय करना है। तो अगर आप इन सभी स्टॉक्स में एसआईपी फॉर्म में Investment करना चाहते हैं सो दोस्तों मेरे हिसाब से एक बहुत ही डिसिप्लिन वे है इसका smallcase बनाना, जिसका कि smallcase बना करके मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिसको कि आप डाउनलोड करके आप हर एक मंथ में Investment करना शुरू कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों अगर आप ये मुझसे गारंटी चाहें कि मार्केट यहाँ से नीचे और गिरेगी, इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता। हाँ, यहाँ पर मार्केट एक फेयर वैल्यूएशन पे आ गई है, ये चीज़ भी क्लियर हो चुकी है, और यहाँ से कोई भी गिरावट should be taken as a buying opportunity. तो मेरे हिसाब से इस smallcase में आपको Investment करना बनता है। फ्रॉम here on आप यहाँ से कोई भी डिप होती है तो आप एक अच्छी वैल्यूएशन पे इन टॉप स्टॉक्स को एक्यूमुलेट कर पाएंगे। सो दोस्तों हम लोग चलेंगे फ्रॉम नीचे के लेवल से। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कोटक महिंद्रा बैंक की। प्रेजेंटली स्टॉक ट्रेड कर रहा है 24 की PE पे। अगर हम लोग बात करें स्टॉक के सेल्स ग्रोथ की, स्टॉक के प्रॉफिट ग्रोथ की, तो स्टॉक का जो प्रॉफिट का ग्रोथ है वो 17.41% है as compare to last year. वहीं पर सेल्स की ग्रोथ 27% की है डिस्पाइट स्लो डाउन। दोस्तों अगर हम लोग बात करें कंपनी के परफॉर्मेंस की, return on equity is close to 13% which is outstanding. दोस्तों जितने भी बैंकिंग बैंकिंग स्टॉक्स होते हैं उसमें रिटर्न ऑन कैपिटल को हम लोग कंपेयर नहीं करते हैं, क्योंकि कैपिटल उनकी ऑलरेडी बोरोड होती है, जिसको कि वो लेंड करते हैं, जिस पे कि इंटरेस्ट अर्न करते हैं। तो in banks we have to compare return on equity and we have to compare return on assets, जिसमें कि दोस्तों रिटर्न ऑन एसेट्स में तो जो टॉप बैंक्स हैं वो हैं H D F C bank, I C I C I bank and Kotak Mahindra. अगर आपके दिमाग में क्वेश्चन ये चल रहा है कि सर कोटक महिंद्रा बैंक की वैल्यूएशन क्या है, तो दोस्तों कोटक महिंद्रा बैंक इस समय अपने 5 ईयर के लो वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है। इनफैक्ट 2020 के जो क्रैश था उस समय जिस वैल्यूएशन पे कोटक महिंद्रा ट्रेड कर रहा था उस वैल्यूएशन से भी नीचे। तो मेरे हिसाब से Kotak Mahindra bank is actually at a right price to accumulate from here on. दोस्तों चार्ट पे देखें तो 1650 to 1700 is a very very strong demand zone. Stock यहीं से भी रिवर्सल लेने की कोशिश भी कर रहा है। अगर बाई चांस स्टॉक यहां से गिरता है और 1700 के नीचे मिलता है, 1700 1720, that should be taken as a great buying opportunity.
अब दोस्तों बात करते हैं आईटीसी की। अब आईटीसी दोस्तों ये स्टॉक है जो कि गिरा ही नहीं है। 2020 के समय पर जो स्टॉक क्रैश कर गया था, अभी ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि आईटीसी में क्या गिरावट होगी, मेरे हिसाब से आईटीसी में एक थोड़ी सी थोड़ी मोड़ी गिरावट होना लाजमी है। और आईटीसी में मैं 340 के लेवल्स को एक्सपेक्ट कर रहा था और 340 के लेवल्स ऑलरेडी आए थे। जहाँ तक मुझे लगता है दोस्तों अभी 340, 320 तो आना मुश्किल है, बट या 360, 365 के लेवल्स आपको डेफिनेटली आते हुए दिखाई पड़ सकते हैं। दोस्तों स्टॉक के क्वालिटी के बारे में बात करें, आउटस्टैंडिंग क्वालिटी ऑफ स्टॉक। अगर बात करें स्टॉक के डिविडेंड यील्ड की तीन परसेंट की, तो ये डिविडेंड यील्ड आपको ऑफर करता है। अगर वैल्यूएशन के फ्रंट पे बात करें तो मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगा कि ये स्टॉक बिल्कुल चीप वैल्यूएशन पे मिल रहा है, क्योंकि स्टॉक अगर अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा होगा तो फिर डेफिनेटली वो स्टॉक सस्ता नहीं होगा। बट ट्वेंटी फाइव के पी पे मेरे हिसाब से स्टॉक एक बेहतरीन बेट है लॉन्ग टर्म के लिए। ऑन टॉप ऑफ एवरीथिंग दोस्तों ये कोई गारंटी नहीं दे सकता कि आईटी, आईटी सेक्टर या फिर you know ITC crash करेगा, वी can not से सो। लेकिन हाँ, मार्केट इसमें फेयर वैल्यूएशन पे हो गई है, कोई भी गिरावट मार्केट को अंडर वैल्यूएशन की तरफ लेकर के जाते हुए दिखाई पड़ेगी। Now if you talk about TCS, TCS दोस्तों प्रेजेंटली अगर बात करें स्टॉक 28 के पी के आसपास ट्रेड कर रहा है। आउटस्टैंडिंग कंपनी के रिटर्न रेशियो से फिफ्टी फाइव परसेंट का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, 44% का आर ओ ई है दोस्तों, और debt free company, most importantly दोस्तों डेट फ्री कंपनी है। Dividend yield is also outstanding which is close to 1.5%। दोस्तों जो मैंने smallcase आपके लिए बनाया है, जिसका कि लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, उससे आप आ, सिर्फ आज या फिर कल के लिए नहीं, ये टॉप स्टॉक्स है दोस्तों निफ्टी 50 के, जो कि आप हर महीने लॉन्ग टर्म के लिए अगले आने वाले कई सालों तक इसमें एस I P के फॉर्म में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, क्योंकि यही वो लीडर्स कंपनी है, यही वो लीडरशिप कंपनी है जो कि डिफॉल्ट नहीं होंगे, they are too big to fail. तो अगर आपको headache free, tension free investing करनी है तो मेरे हिसाब से this is one of the best option. अगर बात करें टीसीएस के प्राइस अर्निंग रेशियो की, प्रेजेंटली स्टॉक you know 28, 29 के पी के आसपास ट्रेड कर रहा है। मैं ये नहीं कहूँगा कि टीसीएस बहुत ही सस्ता हो गया है, टीसीएस एक प्रीमियम वैल्यूएशन पे मिलने वाला स्टॉक है। तो टीसीएस में अगर आप चाहें तो थोड़ा सा करेक्शन का और वेट कर सकते हैं। मेरे हिसाब से टीसीएस आपको 3000 के लेवल के आसपास आता हुआ दिखाई पड़ेगा। एक और भी क्वेश्चन है दोस्तों कि आईटी सेक्टर के स्टॉक्स पे थोड़ा सा कॉशियस व्यू रखें, क्योंकि आईटी सेक्टर के स्टॉक्स में अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं स्टैंड अलोन, अगर आप एसआईपी के फॉर्म में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, smallcase में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तब तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप एक रेगुलर फॉर्म में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो नीचे की डिप्स में भी आप स्टॉक एक्यूमुलेट करते रहेंगे। बट अगर आप बल्क इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं आईटी सेक्टर में तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा कॉशियस रहने की ज़रूरत है, क्योंकि आईटी सेक्टर की हालत रिसेशन और यूएस में अंडर परफॉर्मेंस के चलते और भी खस्ता हाल हो सकती है।
और अनफॉर्चुनेटली अगर टीसीएस ने 3000 के लेवल्स को ब्रेक किया तो स्टॉक काफ़ी तेज़ी से गिर सकता है और जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल दिखाई पड़ रहा है वो है 2300, जिसके कि आने के चांसेस थोड़े से कम हैं। लेकिन जो चार्ट बोल रहा है दोस्तों मैं वो आपके सामने एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ। नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों वेटेज वाइज जो कि टीसीएस से हायर है, उसका नाम है एचडीएफसी लिमिटेड। अगर स्टॉक के प्राइस टू अर्निंग रेशियो के बारे में बात करें, स्टॉक 19 के PE पे ट्रेड कर रहा है। अगर स्टॉक के सेल्स के बारे में बात करें, सेल्स ग्रोथ के बारे में बात करें, 32% का सेल्स ग्रोथ है as compare to last year. Profitability 15% बढ़ी है। कौन कह रहा है कि दोस्तों रिसेशन चल रहा है, लेकिन रिसेशन के इम्पैक्ट धीरे धीरे पड़ना शुरू होंगे। और दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है, मार्केट हर चीज़ को पहले ही फैक्टर इन कर लेती है, तो जो इम्पैक्ट पड़ने होंगे वो ऑलरेडी प्राइस में फैक्टर इन हो चुके हैं। रिटर्न ऑन इक्विटी के बारे में बात करें दोस्तों, स्टॉक इस समय 13.5% का रिटर्न ऑन इक्विटी ऑफर करता है। इसके अलावा अगर वैल्यूएशन के फ्रंट पे बात करें दोस्तों, ये स्टॉक 2020 के क्रैश में अराउंड 12 टू 13 के PE पे ट्रेड कर रहा था, अभी स्टॉक 18-19 के PE पे ट्रेड कर रहा है। तो मैं ये तो नहीं कहूँगा कि स्टॉक 2020 के वैल्यूएशन पे मिल रहा है, लेकिन अगर आप इसके चार्ट को देखेंगे दोस्तों तो आपको दिखाई पड़ेगा स्टॉक ऑलमोस्ट, अ, 2020 के, अ, हाई से कंपेयर करें तो स्टॉक पिछले 3 सालों से बिल्कुल भी मूव नहीं किया है। तो ढाई तीन सालों में स्टॉक का मूव ना होना क्या बताता है? Time correction, not price correction. अच्छे स्टॉक्स दोस्तों गिरते नहीं हैं, वो अगर कंसोलिडेट कर रहे हैं दोस्तों तो वो क्या शो कर रहे हैं? टाइम करेक्शन, और वो भी एक तरह का करेक्शन होता है, क्योंकि स्टॉक की वैल्यू ना बढ़ना, वहीं पर स्टॉक का सेल्स का बढ़ना, स्टॉक के प्रॉफिट्स का बढ़ना, स्टॉक के बिजनेस का बढ़ना, स्टॉक के फ्रेंचाइजी का बढ़ना, सेल्स आउटलेट का बढ़ना, और नए स्टोर्स और नए बैंकिंग के, के यू नो ऑफिसेज खुलना, ये क्या है? ग्रोथ दिखा रहा है लेकिन प्राइस नहीं बढ़ रहा। तो मेरे हिसाब से ये स्टॉक भी फेयरली वैल्यूड है। अब एचडीएफसी से ज़्यादा का वेटेज रखता है दोस्तों इन्फोसिस। प्रेजेंटली स्टॉक ट्रेड कर रहा है 24 की पी के आसपास। आउटस्टैंडिंग नंबर्स है दोस्तों, डेट फ्री कंपनी है। Return on equity is 29%, return on capital is 37%। दोस्तों रिटर्न ऑन कैपिटल आपको मैनेजमेंट की एफिशिएंसी को दर्शाता है कि मैनेजमेंट कितने एफिशिएंटली कैपिटल को एम्प्लॉय कर रहा है। और रिटर्न ऑन इक्विटी दोस्तों म्यूचुअल फंड आपको कितना परसेंट देते हैं? 12%। ये स्टॉक आपको 28% का रिटर्न ऑन इक्विटी देता है, साथ में 2% से ज़्यादा की डिविडेंड यील्ड। अगर हम लोग बात करें स्टॉक के चार्ट की, तो जैसा कि मैंने आपको बताया थोड़ा सा कॉशियस रहना है आईटी सेक्टर के स्टॉक में। प्रेजेंटली स्टॉक ट्रेड कर रहा है 1410 के आसपास, लेकिन अगर स्टॉक 1350 के लेवल्स को ब्रेक करता है स्टॉक में शार्प फॉल आ सकती है। स्टॉक कैन फॉल टुवर्ड्स 1200 और 1000 लेवल्स ऑल्सो। तो मेरे हिसाब से अगर आप बल्क में पैसा लगाना चाह रहे हैं, not a very great strategy, great strategy, क्योंकि अभी भी आईटी सेक्टर के स्टॉक्स बॉटम्ड आउट नहीं हुए हैं, ऐसा मेरा मानना है। तो मेरे हिसाब से, और ऐसा भी नहीं है कि दोस्तों ये स्टॉक गिरेंगे ही गिरेंगे, तो सिस्टमैटिक फॉर्म में इन्वेस्टमेंट करें। smallcase जो मैंने आपको बनाया उससे आप, अ, हर महीने इन्वेस्टमेंट करके अगर गिरावट भी होती है then also you are not, you know you are not damaged.
Now coming on to ICICI bank. अब दोस्तों ये स्टॉक, ये बैंक अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है। रिसेशन हो रहा है, बैंकिंग डिफॉल्ट्स हो रहे हैं एंड व्हाट नॉट, उसके बावजूद भी ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो आपका क्वेश्चन होगा कि सर ये तो बहुत महंगे वैल्यूएशन पे होगा। दोस्तों ये स्टॉक आपको सिर्फ 19 के PE पे ट्रेड करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। सेल्स के बारे में बात करें, पिछले साल के कंपैरिजन में 30% का जंप है, प्रॉफिटेबिलिटी 35% का जंप है। अच्छा, अगर आपका क्वेश्चन होगा कि सर ये तो महंगा तो नहीं है, तो दोस्तों ये स्टॉक आपको 2020 के जो इस समय पी चल रहा था उस प्राइस टू अर्निंग रेशो पर मिल रहा है। तो वैल्यूएशन वाइज ऑल्दो ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है, महंगा नहीं है। लेकिन अगर बाई चांस स्टॉक में गिरावट होती है तो दोस्तों आपके पास तो सिंपल स्ट्रेटजी है ही कि आप smallcase के फॉर्म में डिप्स पे रेगुलर फॉर्म में इन्वेस्टमेंट करेंगे, जिससे कि आप नीचे गिरते हुए समय स्टॉक्स को आप धीरे धीरे अक्यूमुलेट करके आप एक एवरेज लेवल पे स्टॉक्स को बाय कर सकेंगे। तो दोस्तों जब आईसीआईसीआई के बारे में बात हो गई तो क्या एचडीएफसी बैंक भी हमको सही वैल्यूएशन पे मिल रहा है? You will be surprise to know दोस्तों कि ऑल्दो ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है विच इज क्लोज टू 1600 1700। अगर आप मुझसे पूछें कि सर क्या स्टॉक में गिरावट हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। स्टॉक यहाँ से 1300 1350 के बॉटम आउट लेवल के आ सकता है, लेकिन इसकी कोई गारंटी मैं आपको दोस्तों नहीं दे सकता कि ये स्टॉक गिरेगा, क्योंकि अगर इस समय heaviest of the heaviest recession में, heaviest of the heaviest bad news में जब यूएस के बैंक्स कोलैप्स कर रहे हैं, अगर इस पर कोई भी जू नहीं रहेंगी तो आई कैन नॉट गारंटी यू कि ये स्टॉक 1300 के लेवल पे आएगा। क्योंकि दोस्तों इस समय स्टॉक जिस प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे ट्रेड कर रहा है 20, ऑलमोस्ट उसी प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे स्टॉक 2020 के क्रैश पे था। तो मैं ये बिल्कुल नहीं कह सकता दोस्तों कि ये स्टॉक ओवर वैल्यूड है, क्योंकि स्टॉक की ग्रोथ के बारे में बात करें 30% का सेल्स ग्रोथ ऑफर किया उसने इन बैड टाइम्स, और पिछले साल के कंपैरिजन में प्रॉफिट्स इज 20% अप। इसके अलावा अगर बात करें कंपनी के डिविडेंड यील्ड की तो 1% के आसपास की डिविडेंड यील्ड भी ऑफर करता है। अब दोस्तों मेरे पास सिर्फ एक ही स्टॉक बचा है जिसका कि सबसे ज़्यादा वेटेज है निफ्टी 50 में, उसका नाम है रिलायंस। और ये स्टॉक दोस्तों अपने हाईएस्ट 2800 के लेवल से ऑलमोस्ट 20%, 20 का 25% करेक्ट करके टू थाउजेंड टू, अ, 2200 के लेवल्स के आसपास आकर के बाउंस बैक ले चुका है। अब आपका अगर क्वेश्चन है क्या सर ये स्टॉक और नहीं गिरेगा, तो सो मेरे हिसाब से स्टॉक अगर 2200 के लेवल्स को ब्रीच करता है, stock can fall towards 2000 levels, जो कि मेरे हिसाब से बेस्ट बाय लेवल होगा। लेकिन इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता कि दोस्तों कि स्टॉक गिरेगा, बिकॉज स्टॉक ऑलरेडी अपने हाइज अपने 35, 30, 36 के पी से करेक्ट होकर के 25 की पी के आसपास ट्रेड कर रहा है। सो दोस्तों सबसे बेस्ट तरीका क्या है? मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट तरीका है डिसिप्लिन फॉर्म में इन्वेस्टमेंट करें, रेगुलर इन्वेस्टमेंट करें, एसआईपी के फॉर्म में इन्वेस्टमेंट करें। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हुआ है, make use of that, invest in a discipline manner. By chance गिरावट होती भी है तो आप अच्छी क्वालिटी ऑफ स्टॉक्स को अब अंडर वैल्यूड जोन पे एक्यूमुलेट कर सकेंगे। Thank you so very much. Video पसंद आया स्मैश करें लाइक बटन, फ्रेंड्स को पक्का शेयर करें। Bye bye for now.